अपने जीवन में अगर आपको लंबी उम्र चाहिए, स्वस्थ जीवन चाहिए और खुशनुमा जिंदगी चाहिए तो आपको तीन काम करने होंगे। आपको भूख का 80% खाना खाना होगा, आपको 20 मिनट तक खाना खाना होगा और आपको 80-20 का रूल फॉलो करना होगा। सर्वप्रथम 80% खाना आप कैसे सुनिश्चित करें? जब आप ये फैसला कर लें कि आपको भूख का 80% खाना खाने का रूल अपनाना है तो आप एक के लिए अपनी थाली में जो खाना खा रहे हैं उसका वर्णन अपना रिकॉर्ड कर लीजिए। सुबह, दोपहर, शाम तीनों समय आपकी थाली में क्या चीज थी और कितनी मात्रा में थी वो आप रिकॉर्ड करें। सप्ताह के अंत में आप उस खाने की एवरेज निकाल लें और अगले सप्ताह से उस मात्रा को 80% में बदलकर अपनी थाली में रखें और बस उतना ही खाएं। जब आपकी थाली का खाना खत्म हो गया उसके बाद कुछ भी नहीं खाना, चाहे उसके बाद आपको आपकी मनपसंद डिश ऑफर की जाए, बिल्कुल भी नहीं खाना। ऐसा करने से आपको अनेक फायदे होंगे। सर्वप्रथम जो फिजियोलॉजिकल फायदा रहता है कि हमारा स्टमक जिसमें खाना जाके पहले पहुंचता है उसका साइज धीरे-धीरे कम होने लगेगा और कुछ सप्ताह के बाद ये महसूस करेंगे आपकी भूख भी कम हो गई है। आप सुनिश्चित कर लें खाना आपको सूर्य उदय के बाद और सूर्यास्त से पहले ही खाना है। उस पीरियड में आप अपना समय भी निश्चित कर लें कि आपको किस समय पर खाना है और आपने ये 80% की मात्रा एक बार थाली में ले लेने के बाद और कुछ नहीं खाना है। इसके लंबे समय तक और क्या फायदे हो सकते हैं? आपका फैटी लीवर अगर है तो उसका फैट कम होना शुरू होगा। उसके बाद शरीर में जो एक्स्ट्रा बेली फैट जमा हो जाता है वो कम होना शुरू हो जाएगा। आपका अनचाहा फैट जहां भी शरीर में है वो कम होगा। फलस्वरूप आपके हार्ट अटैक होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाएंगी। आपके दूसरे ऑर्गन्स को भी एक्स्ट्रा काम नहीं करना होगा, जैसे कि पैंक्रियाज, किडनी, लिवर, इंटेस्टाइन्स। तो ये सब ऑर्गन्स एक ऑप्टिमल स्टेज में आएंगे और इनकी आयु लंबी होगी और हम ओवरऑल अपनी लंबी आयु को सुखी और खुशनुमा जिंदगी में बदल पाएंगे। दूसरा काम जो जरूर करना है वो है कि खाने को 20 मिनट तक खाना है। जब आप खाना खाने बैठें अपनी थाली में तो आप अपना समय नोट कर लें और 20 मिनट लगाएं उस खाने को खत्म करने में। उससे होगा क्या, आप धीरे-धीरे खाएंगे, ज्यादा चबाएंगे। अगर हम 32 बार खाने को चबाएंगे तो वो खाना पीने जैसा हो जाएगा कि हम उसको पी रहे हैं। हमारे पेट को, आंतड़ियों को उसको पीसने के लिए, बारीक करने के लिए, डाइजेस्ट करने के लिए कम एफर्ट करना पड़ेगा। फलस्वरूप पेट और आंतड़ियों में गैस कम बनेगी, तेजाब कम बनेगा और पेट दर्द कम होगा। बहुत लोगों को शिकायत रहती है कि कुछ भी खाते ही उनका पेट बैलून की तरह फूल जाता है, उस समस्या का भी निवारण हो जाएगा। और तीसरा जो हमने बात की कि आपको 80-20 का रूल फॉलो करना है, यानी कि 80% आपका खाना आपके न्यूट्रिशन और क्वालिटी के लिए होना चाहिए और 20% खाना जो है वो टेस्ट के लिए, स्वाद के लिए हो। कुछ लोग बहुत सारी रिसर्च स्टडीज के बाद ये भी सजेस्ट करते हैं कि आप अगर नॉन वेजिटेरियन हैं तो 80% डाइट वेजिटेरियन हो और 20% नॉन वेजिटेरियन हो। लेकिन जो 80-20 का रूल हम बात कर रहे हैं उसमें 80% खाना न्यूट्रिशियस हो, आपकी सेहत के लिए हो, यानी कि उसमें कार्बोहाइड्रेट्स कम हो, प्रोटीन और फाइबर की मात्रा ज़्यादा हो, फैट भी एक बैलेंस्ड मात्रा में हो, फल और सब्जियां ज़्यादा लेंगे, गेहूं, आलू, चावल इनकी मात्रा को कम रखेंगे। एक वीक में 3 बार से ज़्यादा नॉन वेजिटेरियन डाइट्स या चाट पकौड़ी, छोले भटूरे ऐसी चीज़ें जो हैं वो नहीं खाएंगे। अगर आप ये तीनों रूल्स फॉलो कर लेते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम जो है वो भी अच्छे से काम करेगा, क्योंकि इम्यून सिस्टम को भी अगर एंटीऑक्सीडेंट वाला फूड, जो कि गुड फूड वेजिटेबल और फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट से मिलता है, वो अगर खाना इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छा माना गया है, उससे आपका स्वास्थ्य सही रहेगा। इंटरमिटेंट फास्टिंग का जो रूल है कि सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले खाना है, यानी कि आप 8 से 12 घंटे ही खाना खा रहे हैं, तो 12 से 16 घंटे का जो समय है वो आप खाना नहीं खा रहे, वो इंटरमिटेंट फास्टिंग वो हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है। पूरे विश्व में सैकड़ों ऐसी स्टडीज हो चुकी हैं जिसमें अब ये साबित हो गया है कि अगर हम 12 से 16 घंटे का प्रतिदिन उपवास करते हैं तो हमारे कैंसर होने की संभावना कम हो जाती है, हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाता है, हमारे खुशी के हार्मोन्स जो हैं वो भी ज़्यादा अच्छे से बैलेंस तरीके से काम करते हैं। जैसे कि आपको हमने इकिगाई के बारे में बताया था कि जापान में ओकिनावा के नॉर्थ आइलैंड में लोगों की उम्र बहुत लंबी होती है और वो खुशनुमा रहते हैं। तो ये तीन चीजें खाने में आप इम्प्लीमेंट कर लेंगे तो आपको भी लंबी, स्वस्थ और आनंदमय जिंदगी मिलेगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। कि इस बारे में अगर आपको कोई पर्सनल क्वेश्चंस हों वो आप हमें कमेंट्स में लिख दें या हमारा whatsapp number है उस पे आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आप और हम मिलकर अच्छी बातों को जानकर इम्प्लीमेंट करके खुश रहें। Thank you.